हलो स्टूडेंट्स वेलकम टू ड्रीम क्लासेश तो अभी हम लोग पढ़ रहें क्लास 12 क्यमेस्ट्री और हमारा टॉपिक जो है वो सॉलिड एस्टेट है जैसा कि आपको पता है कि सॉलिड एस्टेट जो है यहां से काफी कोश्चन्स पूछे जाते हैं और यह काफी बहुत बड़ा एरिया है जिसे हमें कवर करना है तो आज हम लोग पढ़ेंगे सॉलिड स्टेट में यह जो हमारा टॉपिक है कि क्रिश्टलो में सिमित पैकिंग टीक है यह बहुत इंपोर्टन टॉपिक है आज हम इसका सॉलूशन करेंगे और उमीद है कि बिलकुल अच्छे तर किसमें क्या जो है वो क्या-क्या प्रोसेस होता है, मतब किसमें क्या पाया जाता है, इन सभी चीज़ों को हम लोग अच्छे से अल्ज डिस्कस करेंगे, ठीक है, तो दिखी, यहाँ पे हमने लिखा है कि क्रिस्टल में अव्यवी कन, ठीक है, परसपर स्थानों में, कम से कम स्थानों में परसपर सटे होते जिससे crystal के अंदर, रिक्त अस्थान नियुंतम हो जाता है और घनत, सिंपल सी बात है, जब दोनों के बीच का जो space जो है वो कम हो जाएगा, तो density जो होगा, वो क्या हो जाएगा? घनत अधिक्तम हो जाता है, यदि crystal के अव्यवी कनों को कठोर गोला मानकर अध्यन किया जाता है, तो smith packing तीन परकार के होता है, अगर crystal के कनों को हम क्या कठोर गोले की तरह अगर मानकर चले, तो smith packing जो होती है, वो कितने प्रकार की होगी, तीन प्रकार की होगी, एक बार फिट से कहेंगे, कहेंगे क्रिस्टल में अव्यवी कन, यथा संभव कम से कम अस्थानों में परस पर सटे होते हैं, जिससे क्रिस्टल की अंदर रिक्त अस्थान जो होते हैं, वो नियूंतम हो जाता है, जब वो कहा कि एक आयामी सिमित पैकिंग वन डायमेंशनल क्लोज पैकिंग एक आयामी सिमित पैकिंग क्रिस्टल में सिमित पैकिंग कितने परकार के होंगे यह जो हम जो आपको पढ़ा रहे हैं यह कितने परकार के होंगे तो कहेंगे सिमित पैकिंग जो तीन परकार के होंगे एक हो तो ये कितने परकार के होगे एक होगा एक आयामी सिमित पैकिंग वन डायमेंशनल क्लोज पैकिंग दूसरा जो होगा वो दूई आयामी सिमित पैकिंग टू डायमेंशनल क्लोज पैकिंग और तीसरा जो होगा वो त्री आयामी सिमित पैकिंग ठिक है 3 आयामी समित paking THREE DIIMENSIONAL CLOSE paking तो 3 परकार के समित paking जो कितने परकार के होगे तीन परकार के होगे कब जब इनको अध्यन करते समय इनके कनों को अगर हमें कठोर गोला माले तो यह तीन परकार के होगे ठीक है अब एक के करकर के तीनों के बारे में हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे चली तो बढ़े आगे तो अब एक करकर के तीनों के बारे में पढ़ेंगे एक आयामी सिमीद पैकिंग दूई आयामी सिमीद पैकिंग त्री आयामी सिमीद पैकिंग इसके बारे में हम लोग ड बेसिक से पढ़ाएंगे chemistry, ठीक है, बहुत सारे लोग क्या होते हैं, बीच-बीच से पढ़ा के छोड़ देते हैं, normally, हम लोग आपको basic से पढ़ाएंगे, और अगर आपको एक complete course करना है, chemistry, physics, biomass, तो आप हमारे app के साथ जूड़ सकते हैं, बिल्कुल वहाँ पर प्रति दिन classes चलती है, और बिल्कुल एक टॉपिक, अगर YouTube में छूड़ जाए तो छूड़ जा लेकिन वहाँ बिल्कुल नहीं छूटेगा, क्योंकि वहाँ पर आप fees जमा करके आप आईएगा, ठीक है, तो अगर घर पे बैठे हैं, और बिल्कुल classes जाने में दिक्कते हैं, आपको simple सी बात हैं, अभी तो आई रहा होगा, तो आप महाँ से class जोइन कर सकते हैं हमारे, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, एक आयामी सिमित पैकिंग या एक बीमे निविड संकुचन, इसके बारे में हम कड़ेंगे, कहेंगे वैसा निविड, वैसा निविड संकुचन, जिसमें क कनों को पंक्ती में एक दूसरे से असपर्स करते हुए वैवस्तित किया जाता है, एक बीमे निविड संकुचन कहलाता है, वैसा निविड संकुचन, जिसमें कनों को पंक्ती में एक दूसरे से असपर्स करते हुए या असपर्स करते हुए वैवस्तित किया जाता है, एक ब Coordination Number, जिसको उपसा संयोजक संख्या कह सकते हैं, ठीक है, इसको CN से कहेंगे, इसको Coordination Number, आगे हम आपको अच्छे से दिखाएंगे, देखें, फिगर में आपको दिख रहा है, ये फिगर दिख रहा है, इसको एक बार फिर से उपर लेके चलते हैं, थोड़ा सा, एक आयामी सिमित पैकिंग, हमने बताया थे ये तीन प्रकार के होते हैं, फरस्ट जो आपको दिख रहा है, ये है एक आयामी सिमित पैकिंग, या एक बीमिन निविड संकुलन, वैसा निविड संकुलन, जिसमें कनो को पंक्ती में, एक दूसरे से स्पर्स करते विए वबस्तित किया जाता है, एक बीमिन निविड संकुलन का लाता, इस प्रकार के निविड संकुलन में, परते कन अपने दो निकट वरती कनो को असपर्स करता है, अता इसमें परते कनो को सियन, कोडिनेशन नंबर उपसा संयोजक संख्या, दो होता है, तो एक चीज़ आद रखेगा, कि संकुलन होगा तो इसमें परतेक अभयवी कन जो होता है वो उपसायोजग संख्या कितना होता है यह दो होता है और यह फिगर आपको दिख रहा है दिखें एक जो होता है वो मिनिमम कितने को सपर्स करा रहा है दो को सपर्स करा रहा है और यहां पर यह जो आपको दिख रहा ह यही आपका हो गया, इसकी जो coordination number जो होगा, वो क्या होगा, दो होगा, यह उपसास संख्या, उपसास संख्या, coordination number, ठीक है, तो यह clear हो गया, एक आयामी सिमीद पैकिंग, हलाकि इसके बारे में थोड़ा सा ओर डिसकस करेंगे, हम लोग अगर बढ़ते हैं, देखिए, एक आय इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, students, दुई आयामी सिमीद पैकिंग या दुई बीमिय निविड संकुलन, टू-डैमेंशनल close packing या 2D close packing, ठीक है, तो कहेंगे, 2D close packing जो होता है, यह दो प्रकार का होता है, यह एक बीमिय तो हो गया, इधर एक बीमिय तो हो गया, यह हो गया न, एक आयामी सिमित पैकिंग या एक बीमे निविड संकुलन, इसके बारे में हमने उच्छे से पढ़ दिया, इस फिगर को बना दीजिएगा, हलाकि यह दो नंबर में पूछेगा नहीं, लेकिन हो सकता है कि आपको पूछ दे कभी कवार, ठीक है, इससे रिलेट प्रकार के होते हैं, ठीक है, दूई आयामी सिमित पैकिंग जो होते हैं, यह दो प्रकार के होते हैं, जहां कि जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, पहला 2D स्क्वाइर क्लोज पैकिंग, अब सवाल आता है सर, 2D स्क्वाइर क्लोज पैकिंग क्या है, और 2D हेक्साग क्लोज पैकिंग क्या है समझे सीच को धीरे धीरे आराम आराम से पढ़ेंगे समय जितना लगे कोई बात नहीं लेकिन पढ़ेंगे बिल्गुल कॉंसेट के साथ तो पहले जो है हम पढ़ेंगे इसके बारे हाँ ये देखिए पूछ सकता है ये डिरेक्टली ठीक है इससे बात मैं आपको रियालिटी बताऊं आपके बचे बोलते है सर हमने क्लास पूरा किया अबजेक्टिव नहीं लड़ा सर अबजेक्टिव नहीं बना सर हाड था देखिए वो हाड नहीं था आपने syllabus पूरा नहीं पढ़ा पढ़ा भी होगा ख्लास नहीं गए ठीक से अटें नहीं किया इस कारण से जो है कोशन जब objective वन लाइनर पूस देता है डारेक्ट प्रिबियस यह पूस है वो आपने टिक लगा दिया लेकिन जो कोशन जो objective कोशन के बीच से उठा कर देता है जैसे आपने पढ़ा कि coordination number जो होता है यह पढ़ा था ना अपने यह एक आयामी सि दूई आयामी सिमित पैकिंग या दूई भीमिय निवड संकुलन दो परकार के होते हैं पहला 2D square close packing दूसरा 2D hexagonal close packing तो हम लोग पहले पढ़ते हैं 2D square close packing कहेंगे इस परकार के निवड संकुलन में कनों के दूतिये पंक्ति को प्रथम पंक्ति के गोले से इस प्रकार चीक उपर हो तता 36 और उर्दवादर दोनों रेखाओं में सन रेखित हो तो कह रहा है कि इस प्रकार के निवड संकुलन में 2D square close packing दूई भीमिय वर्ग निवड संकुलन तिक है इस प्रकार के निवड संकुलन में कनों के दूतिये पंक्ति को प्रथम पंक्ति ये हमने प् इस प्रकार के निवड संकुलन में कनों के दूतिये पंक्ति को प्रथम पंक्ति के गोले से इस प्रकार संपर्क में रखा जाता है कि दूतिये पंक्ति के गोले प्रथम पंक्ति के गोले के ठीक उपर हो जाता है तता 36 और उर्दवादर उपर नीचे दोनों रेखाओं में सन रेखी तो जाता है तो यह हो सकता है 2DA square close packing यह आपको दो नंबर का exam में पूछे maybe ठीक है और देखें अचा है मैंने आपको क्या बताया था प्रथम संकुलन यह जो आपने first पढ़ा था ना एक आया में सिमित पैकिंग इसमें हमने बताया था कि इस परकार के निविड संकुलन में प्रतेकन अपने निकट वरती दो कनों को असपर्स करता है हमने बताया था यह पीछे इसलिए इसका साथ संयूजा सोरी coordination number जो है वो 2 था हमने पढ़ाया था पहले में कि इस परकार के निविड संकुलन में परतेकन दो निकटम दो कनों को असपर्स करता है इसका coordination number CN जो है वो 2 है लेकिन इसमें देखिए इसमें 2D square close packing में इस परकार के निविड संकुलन में परतेकन अपने निकटवर्ती या अपने निकटम चार कनों को सपर्स करता है इसलिए इसका coordination number CN जो है वो कितना होगा बाबू 4 होगा नोट करिए गए यह one liner question है यह one liner question है कि इस परकार के निविड संकुलन में परतेकन अपने निकटम चार कनों को सपर्स करते है इसलिए इसका CN जो coordination number है वो 4 होगा अब चलिए यहाँ दिखिए यहाँ दिखिए one liner A यह भी important है one liner A यह भी important है कहा गया कि इस परकार की दबस्था में सभी पंक्ति ए परकार की होती है एक परकार की होती है इसलिए इसे ए डॉट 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 टाइप क्लोस पैकिंग का जाता है तो इसको हम कहेंगे कि 2D square close packing में जो पंक्ती जो होती हो किस प्रकार की होती है ए प्रकार की होती है इसलिए से A A A A A dot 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 type close packing खा जाता है इसके बारे में दो लाइन और हमने लिखा है कि इस close packing में ठोस गोले के द्वारा 52.4 प्रतिशत जगह को घेटता है तो 52.4 प्रतिशत जगह को हम क्या कर सकते है घेर सकते है अर्थात इसकी संकुलन छमता 52.4 प्रतिशत होती है जबकि सेस से 40.6 प्रतिशत भाग जो है वो रिक्त पाया जाता है लेकिन हमने इसमें पढ़ा था यह जो हमारा पहला टोपिक था कि एक आयामी दो निकटवर्ती कनो को जो है वो स्पर्स करते है यहाँ चार को करेगा और वहाँ काफी एरिया बिल्कुल होता था खुला हो यहाँ दिखिए मात्र इसकी संकुलन छमता जो है यह कितने प्रतिशत एरिया को गेड़ता है बावन्द समलब 4 प्रतीशत एरिया को गेरता है याद रखेगirst ballot यह पूचेगा आप एज़ा है कि 2D Square Closed Packing में रित द्त जो है रितियान जो है वो चत्त फल्की होता है यह किस तरह का होता है 2D Square Closed Packing में रित चत्त फल्की होता है बीच का जो एरिया होगा वो चतुसफल की होगा ये देखिए ये हमने figure भी आपको बना दिया ये है आपका 2D square close packing है न ये चतुसफल की ये है बीच में ये आपका जो एरिया हो चार उतरप से गेर रखा है और मैंने बताया था कि देखिए one liner में इसको एक बार फिर से पीछे coordination number जो है वो 2 है लेकि यहाँ पर हमने बोला कि इसके जो है वो 4 निकटवर्ति करों को पर्स करता है 1,2,3,4 इस कारण से इसकी cn जो है coordination number जो है वो 4 है ठीक है और इसकी संकुलन छमता जो है वो 52.4 प्रतिशत है ठीक है ये हमारा 2D square close packing ठीक है और ये a dot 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 type close packing का लाएगा हम हमारा ठीक है coordination number सबसे important सबाग ठीक है कि coordination number किसका कितना इसका कितना होगा जी 4 होगा अब बताइए का concept में कोई कमी है ये हमारा 4 कनो को सपर्स कर रहा है वो हमारे पीछे जो है वो 2 कनो को सपर्स कर रहा था अब आईए hexagonal 2D hexagonal close packing इसके बारे में पढ़ेंगे 2D hexagonal close packing थोड़ा सा पीछे लिखा है काफी अच्छे से ये रिखें hexagonal ये I think मेरे साब से 1,2,3,4,5,6,6 कनो को सपर्स करेगा A type, B type, A type ये आपको हम अच्छे से समझाएंगे 2D copy में note करिए ठीक है बाबु 2D hexagonal close packing दुई बीमिये सस्ट कोनिये निविड संकुलन ये इस तरह का ह है छे देखें प्रथम जो होगा उसमें कितना होगा ठीक है one dimensional close packing में coordination number 2 होगा 2D square close packing में coordination number 4 होगा और ये जो आपका 2D hexagonal close packing में coordination number जो होगा वो 6 होगा तीन objective यहाँ पर एकदम बिल्कुल clear हो गया ठीक है कि one dimensional ठीक है close packing में coordination number 2 2D square close packing में इसको इंदी में कहेंगे दुई बीमिये बर्ग निविड संकुलन में coordination number 4 और ये 47.4 प्रतिशत रिक्त रहेगा और 52.4 प्रतिशत को गहरेगा और 2D hexagonal close packing दुई बीमिये सस्ट कोनिये न coordination number जो होता है ठीक है ये 6 होता है और वो AAA था ये AB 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 है और ये संकुलन चमता 60 प्रतिशत यहाँ दिख रहा होगा आपको संकुलन चमता 60% इसकी चमता ये 2 important है ठीक है तो ये AB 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 type close packing का लागा clear है यहाँ तर बताएगा एक बार clear है चलिए अब इसके बारे में पढ़ेंगे ये जो आपका 2D hexagonal ये जो हमारा था ना 2D hexagonal close packing हम यहाँ पर लिख देते है थोड़ा सा ठीक है आजी बिल्कुल 2D hexagonal close packing ठीक है इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते है नो 2D hexagonal close packing कहेंगे अब इसके बारे में थोड़ा सा जानना जरूरी है क्या-क्या चीजे इसमें उपस्तित है कहा गया की इस परकार के close packing में कनो के दूतिये पंक्ती को प्रथम पंक्ती के गोले के संपर्क में इस परकार रखा जाता है ये figure हमने आपको पीछे दिखा दिया है ये चीज़ हमने आपको figure में दिखा दिया ये हमारा है 2D hexagonal close packing इस इसके बारे में पढ़ेंगे कि इस प्रकार के close packing में कनो के दूतिय पंक्ति को प्रतम पंक्ति के गोले के साथ गोले के संपर्क में इस प्रकार रखा जाता है कि दूतिय पंक्ति के गोले प्रतम पंक्ति के गोले के अवनमन में आ जाए जी इस बार जो है वो एक उपर होता थ उर्दबादर और एक नीचे लेकिन यहाँ जो है वो नीचे नहीं यह अब नमन में आ जाएगा इसमें प्रतेकन अपने निकर्तंग छे गोलो को के संपर्क में रहाता है पीछे हमने बताया था इसका कॉडिनेशन नमबर जो होगा वो 6 होगा यह पीछे अल्रेडी हो चुका है इसके बारे में इसमें पहली पंक्ती A प्रकार की और दूसरी पंक्ती B प्रकार की और पुना तीसरी पंक्ती A प्रकार की होती है इसको AB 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 टाइप क्लोस पैकिंग कहा जाता है डिसका हो चुका है अल्रेडी हम लोग ने बहले बता दिया था और इसका संकुलन चमता पीछे लिखा हुआ था कुछ सकेंड पहले में स्टीज को देख चुके हैं अब यहां पर यह जो है थोड़ा सा 3D क्लोस पैकिंग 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 3D क्लोस पैकिं होते हैं त्रिवीमिय संरचना द्वीमिय परतों को एक दूसरे के उपर रखने से प्राप्त होता है और दीखें यह हमारा लर्निंग है जो हमारे प्ले स्टोर पे हमारा खुद का लर्निंग है पर ड्रीम क्लासेस के नाम से वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है तो उस एप को डाउनलोड करके आप महां से कम्प्लीट कोर्स भी जॉइन कर सकते हैं ठीक हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायो मै यहां पर भी लिखा हुआ है यह आपने समझ दिया 3D यह हलाकि उतना important है में पहला और दूसरा important है 3D clothes packing उतना important है लेकिन हाँ types of 3D clothes packing जो है वो बहुत important है ठीक है तो वो हम अगले class में करेंगे फिलाल आज के इस class को यही पर रहने देते हैं उमीद है कि बहुत मज़ा आया होगा आज के class में प्लीज आप लोग अपना feedback जरूर दीजिएगा ठीक है बाबाई टेक कर हसते रहिए मुश्कुराते रहिए अपने आसपास सफाइज रखते रहिए और continue study पर focus करिए और एक अच्छे लक्ष क्यूर आगे बढ़ते रहिए बाबाई students